आखिर वो वक्त आ ही गया है कि भगवान श्री राम की ram mandir जो बनेगी ayodhya में, उस ram mandir के भूमि पूजन का डेट तो निर्धारित हो चुका है। ये होगा 5 अगस्त दिन बुधवार को, जो कि मोदी जी के द्वारा किया जाएगा। अब यहाँ पे एक बात ये आती है कि जो यहाँ पे भूमि पूजन होगा उससे पहले एक और काम किया जाएगा जो कि बहुत महत्वपूर्ण काम होगा, स्पेशली फॉर द आने वाली जनरेशन के लिए। यहाँ पे एक बात हम कर रहे हैं कि जो ram mandir बनेगी उसके नीचे एक कैप्सूल डाला जाएगा जिसका नाम है टाइम कैप्सूल। अब ये टाइम कैप्सूल होता क्या है, क्यों डाला जाता है, किस मेटल का बना होता है, इसकी वैलिडिटी कितने ईयर्स की होती है, आने वाली जनरेशन में ये कैसे देखा जा सकता है, इन सभी के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। देखिए, सबसे पहले हम ये देखते हैं कि ऐसा ये पहली बार नहीं हो रहा है टाइम कैप्सूल डालने के लिए। जब भी कोई बहुत ही बड़ा काम होता है, कोई इमारत बनती है, कोई कॉलेज बनता है, कोई स्कूल बनता है, या तरह तरह के जितने भी संस्थान बनाए जाते हैं भारत सरकार की तरफ से, या विदेशों में भी ऐसा होता है कि जिस सरकार के अंतर्गत कोई भी काम बड़ा किया जाता है, चाहे कोई महल हो या कोई बहुत बड़ा कॉलेज हो या कोई हॉस्पिटल हो, तो उसके नीचे ज़मीन के नीचे एक टाइम कैप्सूल डाला जाता है। अप्रॉक्सीमेटली 200 से 300 फीट की गहराई में डाला जाता है, ताकि आने वाले समय में इस बिल्डिंग के बारे में, इस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, इस संस्थान के बारे में, इस मंदिर के बारे में वो हमारे आने वाली पीढ़ी को पता हो कि इसका हिस्ट्री क्या है, इसका इतिहास क्या है, या कोई डिस्प्यूट होता है, कोई विवाद होता है दूसरे किसी कम्युनिटी को लेकर के या किसी विदेश विदेश या किसी अदर स्टेट से लेकर कोई विवाद होता है, तो वो सारी इन्फॉर्मेशन उससे निकाली जा सकती हैं और उसके हिसाब से कानूनी तौर पर कार्रवाई की जा सकती है। इसीलिए टाइम कैप्सूल डाला जाता है किसी भी इमारत, मंदिर या मस्जिद या कोई बड़ा संस्थान बनाने के लिए ऐसा किया जाता है। इससे पहले टाइम कैप्सूल जो डाला गया था वो लाल किले के पास भी डाला गया इंदिरा गांधी के ज़माने में, कानपुर के आइआइटी कॉलेज में भी डाला गया है, कृषि विश्वविद्यालय में भी डाला जा चुका है टाइम कैप्सूल। इसी तरह से अब ऐतिहासिक राम जन्मभूमि का निर्माण जो होगा उसमें भी टाइम कैप्सूल रखा जाएगा, जो कि लगभग 200 फीट गहराई पे ये कैप्सूल डाला जाएगा। इस कैप्सूल के अंदर वो कागजी कार्रवाई के जो भी डॉक्यूमेंट्स होंगे, यानी जो कागजात होंगे, सरकारी कागजात, वो सारे उसके अंदर रहेंगे और लगभग 4 से 5 हज़ार सालों तक वो सुरक्षित रहेंगे, आने वाली पीढ़ियों के लिए भी सुरक्षित रहेंगे। वो इस तरीके से टाइम कैप्सूल बनाया जाता है और इस तरीके से टाइम कैप्सूल को इतना नीचे डाला जाता है। जो टाइम कैप्सूल का मटेरियल है जो बनाया जाता है, उस मटेरियल की अगर हम बात करें तो वो बहुत ही स्ट्रांग मटेरियल होता है जो कि कॉपर का बनाया जाता है। यानी कि कॉपर का इसलिए बनाया जाता है कैप्सूल, तांबे का, कॉपर का, ताकि वो लंबे समय तक न सड़े न गले और वो एज इट इज रहे जैसा कि आप इस समय उस कैप्सूल को डालेंगे ज़मीन में। हजारों सैकड़ों साल बाद भी अगर निकाला जाएगा उस टाइम कैप्सूल को तो आसानी से उसको देखा जा सकता है और आसानी से उसके जो डॉक्यूमेंट्स उसके अंदर रखे रहेंगे वो सुरक्षित रहेंगे, बिल्कुल जैसे इस समय रखे जा रहे हैं ऐसे ही आपको हज़ारों साल भी बाद भी वो मिलेंगे। उसमें इतनी क्षमता होती है उस कैप्सूल के अंदर कि वो चाहे कितनी भी मॉइस्चराइजेशन नमी आ जाए ज़मीन के अंदर या पानी वहाँ पे मिल जाए तो भी टस से मस नहीं होगा, एज इट इज़ रहेगा जैसा आप डालते हैं। तो ये एज अ प्रूफ यानी एक बहुत ही बड़ा सबूत जिसको कहते हैं। तो ये वीडियो आप सबको कैसा लगा? आपको इसी तरह से और वीडियो चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो लाइक कीजिए और अपने मित्रों में शेयर कीजिए कि टाइम कैप्सूल क्या होता है, कैसे ये काम करता है, क्या इसके बेनिफिट्स हैं आने वाले समय के लिए। धन्यवाद।